नमस्कार मित्रों, आज की इस प्रेस वार्ता में आप सभी का स्वागत है। आज Bharatiya Janata Party Mahila Morcha की राष्ट्रीय पदाधिकारियों की बैठक संपन्न हुई है, कार्यकारिणी आज संपन्न हुई है और उसी के निमित्त हमारे बीच में मंच पर उपस्थित हैं माननीय सांसद और राष्ट्रीय महामंत्री महिला मोर्चा इंदु गोस्वामी जी। उनकी दाईं तरफ, उनके बाईं तरफ दीप्ति रावत जी और दाईं तरफ सुखप्रीत कौर जी। मैं इंदु गोस्वामी जी से निवेदन करती हूं कि आप सभी को संबोधित करें।
सर्वप्रथम सभी पत्रकार बंधुओं को नमस्कार। मैं राज्यसभा की सांसद भी हूँ, नई नई चुन के आई हूँ अभी, और अभी ऑल इंडिया General Secretary बनी हूँ, तो आपके साथ फर्स्ट इंटरेक्शन रहेगी मेरी। आज जैसे कि विदित है, हमारी राष्ट्रीय पदाधिकारियों की जो नई टीम बनी है, हमारी राष्ट्रीय अध्यक्षा वनथी श्रीनिवासन जी हैं, अभी विधायक भी हैं, और उनके सानिध्य में फर्स्ट बैठक जो हमारी पदाधिकारियों की और स्टेट प्रेसिडेंट्स की हुई है। छोटी सी बैठक थी, सिर्फ राष्ट्रीय पदाधिकारी और प्रदेश के महिला मोर्चा के सभी अध्यक्ष इसमें उपस्थित थे। इसमें तीन चार सत्रों में हमारी बैठक का समापन हुआ। इसका उद्घाटन हमारे सम्माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जगत प्रकाश नड्डा जी ने किया। उन्होंने महिला मोर्चा को आ, उनकी आने वाले समय में क्या भूमिका रहेगी, महिला मोर्चा के रूप में, Bharatiya Janata Party के कार्यकर्ता के रूप में किस तरह से आगे के हमारे आने वाले प्रोग्राम होंगे और किस तरह हम केंद्र सरकार की नीतियों को जहाँ जहाँ प्रदेशों में हमारी सरकारें हैं उनके जो कार्यक्रम हैं, नीतियाँ हैं, निर्णय हैं, और साथ में हमारे देश के प्रधानमंत्री द्वारा महिलाओं से संबंधित जो विशेष रूप से योजनाएं चलाई हैं उनको किस तरीके से हमने आगे ग्रास रूट पे लेके जाना है और किस तरीके से हमने Bharatiya Janata Party की मुख्य धारा में देश की अधिक से अधिक महिलाओं को अपनी विचारधारा के साथ जोड़ना है, उस पर राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का मार्गदर्शन हम लोगों को मिला। दूसरा सत्र हमारा जो था राजनीतिक प्रस्ताव का सत्र था, और राजनीतिक प्रस्ताव में हमारी बहनों ने आपके पास उसका राजनीतिक प्रस्ताव की कॉपी शायद दे दी है, पहुंच मेल कर देंगे आपको। तो राजनीतिक प्रस्ताव था। तीसरा सत्र जो हमारा रहा वो हमारे ऑल इंडिया जो मीडिया प्रभारी हैं अमित मालवीय जी, उन्होंने महिलाओं को जानकारी दी कि सोशल मीडिया में और उसमें अपनी भागीदारी कैसे कितने, कैसे अधिक से अधिक पार्टिसिपेशन उसमें करनी है, Twitter हैंडलिंग से लेके Facebook से लेके व्हाट्सएप से लेके, और किस तरह सरकार की नीतियों का प्रचार प्रसार हम ग्रास रूट पे कर सकते हैं, उसके बारे में महिलाओं को जानकारी दी। और अंतिम सत्र जो है हमारे all India general secretary Shri Dushyant ji का था, जो हमारे सभी मोर्चों के प्रभारी भी हैं, उनसे महिलाओं के वही भूमिका को लेकर उनका मार्गदर्शन प्राप्त हुआ। हमने जो राजनीतिक प्रस्ताव था उसमें हमने देश के प्रधानमंत्री जी का साभार धन्यवाद किया, क्योंकि जब से हमारे देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने नेतृत्व संभाला है, आज सात सातवां वर्ष लग पड़ा है, लगभग कंप्लीट होने को है। तो जिस तरीके से महिलाओं के क्षेत्र में उन्होंने कार्य किए हैं, मुझे नहीं लगता पिछले सत्तर वर्षों में देश में जो महिलाओं के क्षेत्र में कार्य किए गए हैं वो कभी हुए हों। क्योंकि अच्छा लगता है जब प्रधानमंत्री जी ये कहते हैं कि किसी भी देश या राष्ट्र का तब तक उत्थान या विकास हम नहीं कर सकते जब देश की आधी आबादी का हम लोग विकास नहीं करेंगे, उसके उत्थान उत्थान के लिए हम कार्यक्रम और योजनाएं नहीं चलाएंगे। और एक और बात उनकी जो मुझे बहुत अच्छी लगती है, वो जो इन्होंने एक हर जगह कहते हैं और उस सपने को उन्होंने लगभग साकार भी किया है कि भारत को महिला, भारत की महिला को सिर्फ विकास से नहीं जोड़ना है। विकास के लिए तो बहुत सारी योजनाएं कार्यक्रम चले हैं, महिला को निर्णय प्रक्रिया में किस तरीके से भागीदार बनाना है उसके लिए उन्होंने काम किया है। और उसके पीछे उनकी सोच है कि महिला विकास के साथ साथ नेतृत्व वाला विकास भी हो, महिला में नेतृत्व करने की क्षमता भी पैदा हो, चाहे वो ग्रामीण स्तर पर हो, चाहे शहरी स्तर पर हो, चाहे राजनीतिक स्तर पर हो, चाहे सामाजिक स्तर पर हो। और इसके लिए सिर्फ भाषण तक ही ये कार्यक्रम और योजनाएं सीमित नहीं है। बहुत सारे कार्यक्रम जो पहली बार चले हैं, उन उनसे उन कार्यक्रमों से सचमुच महिलाओं को स्वावलंबी होने में बहुत अग्रणी भूमिका, स्वावलंबी करने में बहुत अग्रणी भूमिका हमारी सरकार ने निभाई है। और वो कार्यक्रम ऐसे चलाए गए पहली बार जिसमें बाल्यावस्था वाली बालिका के उत्थान के लिए भी, जब वो युवावस्था में होती है उस बालिका का भी ख्याल रखा गया और नारी काल का भी ख्याल रखा गया।
सुकन्या समृद्धि योजना का हम अगर जिक्र यहाँ करें तो युवावस्था को ख्याल रखते हुए ये सुकन्या समृद्धि चलाई गई, ताकि जो लड़कियाँ जिनको कोख में जन्म लेते हुए ही जन्म लेते ही मार दिया जाता था, और मुझे लगता है ये जो सुकन्या समृद्धि योजना है, क्योंकि मैंने विधानसभा के इलेक्शन भी लड़ा है, तो मैं ग्रास रूट में महिलाओं के साथ काम करती हूँ, ग्रामीण क्षेत्र से आती हूँ, तो मुझे मालूम है कि पहले समाज की सोच एक लड़की के पैदा होने पर कैसी थी, और अब जो ये बेटी बचाओ अभी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान जो चलाया, जिसके साथ सुकन्या समृद्धि योजना को जोड़ा गया, उसने सचमुच ये सिर्फ मात्र अभियान बनकर नहीं रहा है, अब इसने समाज की जो महिलाओं के प्रति सोच थी उसको बदलने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। बहुत सारी योजनाएं हमारे प्रधानमंत्री जी ने महिला उत्थान के लिए चलाई हैं और उसके आंकड़े हमेशा आपके पास आते रहते हैं, लेकिन मैं फिर भी देना चाहूँगी क्योंकि उन आंकड़ों से पता लगता है। मानो प्रधानमंत्री आवास योजना, कितनी ये जो प्रधानमंत्री आवास योजना है, मातृ वंदना योजना है, जन धन योजना है, उज्ज्वला योजना है, या फिर अटल पेंशन योजना है, मुद्रा बैंक योजना है, सारी योजनाएं कहीं ना कहीं महिलाओं के साथ जुड़ी हुई हैं। और मेरा तो मानना है कि अगर कहीं किसी गरीब परिवार के पास अपना आवास नहीं होगा तो इसकी सबसे ज़्यादा सज़ा किसको होती है? एक महिला को होती है, क्योंकि पति तो थोड़ी देर के लिए बाहर भी चला जाएगा, अपना सामाजिक कार्य करने भी चला जाएगा, लेकिन महिला, अगर किसी महिला का मकान कच्चा है और छत से पानी टप टप गिरता है तो ये एक माँ या बेटी के रूप में या एक पत्नी के रूप में एक महिला ही जानती है कि उसको कितनी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। वैसे ही हमारी जो उज्ज्वला योजना चलाई गई, शहरी क्षेत्रों में तो शायद पता ना चले, लेकिन जिस ग्रामीण क्षेत्र से मैं आती हूँ मैंने देखा है। अभी आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री जी ने जो हमारी महिला मोर्चा ने भी लिया पोषण अभियान, तो मैं इसको कहीं ना कहीं यहाँ भी देखती हूँ कि पोषण अभियान तो हम चला लेंगे, महिलाएं पोषित भी हो जाएंगी, लगर, लेकिन एक पोषित महिला को अच्छा खाना मिल जाएगा, अच्छे फ्रूट मिल जाएंगे, लेकिन उसके पास अगर चूल्हा गैस नहीं होगी, वो जंगल से लकड़ी बीन के लाएगी, फिर उस चूल्हे में आग जलाएगी और उसके फेफड़ों में वो धुआं जाएगा, तो वो महिला चाहे जितनी मर्जी सुदृढ़ हो, वो कहीं ना कहीं बीमार हो जाएगी। इसलिए मुझे लगता है ये योजनाएं जितनी भी चलाई हैं, ये महिलाओं के विकास में एक नींव पत्थर साबित हुई, क्योंकि जिस महिला का जो महिला महिला खुद अगर विकसित होती है तो उस महिला का परिवार विकसित होता है। अगर महिला कहीं अपने आप को पिछड़ी महसूस करती है, जैसे आज पोषण अभियान चलाया, प्रधानमंत्री जी की एक सोच थी कि पोषण अभियान को एक ग्रास रूट तक का अभियान शुरू मनाया जाए। वो किस लिए? क्योंकि इंडिया में हर दूसरी महिला जो है वो उसमें आयरन की कमी है, पोषण की कमी है। छोटे बच्चों का तो अलग ले लो, बुजुर्ग लोगों का अलग ले लो, लेकिन भारतीय परिवेश में हर दूसरी महिला कहीं ना कहीं उसमें आयरन की कमी पाई जाती है। तो ये पोषण जो माँ अपने परिवार को चलाती है, जो पाँच, जिसकी दिनचर्या पाँच बजे सुबह उठकर और शाम के बारह बजे तक खत्म होती है, वो अगर स्वयं पोषित नहीं होगी तो वो अपने परिवार को पोषित कैसे करेगी? अगर अगर परिवार पोषित नहीं होगा तो समाज पोषित नहीं होगा, और समाज पोषित नहीं होगा तो वो राष्ट्र भी पोषित नहीं होगा। तो इस तरीके से हम लोग अपने प्रधानमंत्री जी का आज धन्यवाद किया है कि उन्होंने महिलाओं के क्षेत्र में जिस तरीके से एक अलग तरीके की योजनाएं, जिसके बारे में पीछे पिछले सत्तर वर्षों में नहीं सोचा गया, वो कार्यक्रम योजनाएं चलाई, तो उनको महिला मोर्चा की तरफ से हम सब ने साधुवाद दिया है, उनका धन्यवाद दिया है। और वो जो महिला मोर्चा को जिस तरीके से वो राष्ट्रीय स्तर पर और अपने सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक रूप से जिस तरीके से सुदृढ़ता की ओर ले जा रहे हैं, मुझे लगता है आने वाले समय में देश की आधी आबादी निश्चित रूप से, चाहे वो सामाजिक क्षेत्र हो, चाहे राजनीतिक क्षेत्र हो, चाहे आर्थिक क्षेत्र हो, उसमें अपनी भागीदारी सुनिश्चित करते हुए समाज की मुख्यधारा में बहुत बड़ी भूमिका निभाएगी। कुछ कार्यक्रम महिला मोर्चा ने लिए हैं जो आ, हम लोगों ने तय किए हैं, और उसमें सबसे पहला जो कार्यक्रम हम लोगों ने शुरू किया वो फ्रंट वॉरियर्स को लेके किया। जो फ्रंट कोरोना वॉरियर्स जो महिलाएं रही हैं, क्योंकि आपको पता है इस संकट काल में अगर सबसे ज़्यादा फ्रंट वॉरियर्स के रूप में, फ्रंट लाइन वर्कर्स के रूप में, चाहे वो आशा वर्कर्स हो, आंगनबाड़ी वर्कर्स हो, चाहे नर्सेज हो, चाहे डॉक्टर्स हों, चाहे पुलिस और डिपार्टमेंट में सब डिपार्टमेंट में काम करने वाली महिलाएं हों, और मेरा मानना है ग्रामीण क्षेत्रों में तो जहाँ हेल्थ सर्विसेज आपकी पुअर है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा काम अगर किसी ने किया है तो आशा वर्कर्स और आंगनबाड़ी वर्कर्स ने किया है। तो ये फ्रंट वॉरियर्स को महिला मोर्चा जो है सम्मानित करेगा 22 अगस्त को, जब हमारा रक्षाबंधन का दिवस होगा, पूरे ऑल इंडिया लेवल पर हर प्रदेश में महिला मोर्चा मोर्चा जो है इन फ्रंट वॉरियर्स को हम लोग उनको सम्मानित करने वाले हैं। दूसरा दूसरा कार्यक्रम हम लोगों ने लिया है पोषण अभियान, जो मैंने पहले ही कहा, जिसमें हमारी भारत सरकार ने नौ हजार छियालीस छियालीस करोड़ रुपए का बजट जो है वो शुरुआती रूप में दिया है।
और आ, मैंने इसके बारे में पहले ही आपको विस्तृत में बता दिया कि इसके पीछे हमारे प्रधानमंत्री की सोच क्या है, क्योंकि आ, जो पहली जो आपको आ, जीवन में पाठ पढ़ाती है, आगे जीवन में अपने परिवार को, अपने बच्चों को विकसित करने के लिए जो सबसे बड़ी एक टीचर होती है वो माँ होती है। और महिलाएं जो कि समाज में सामाजिक फ्रंट पर, पारिवारिक फ्रंट पर और प्रोफेशनल फ्रंट पर आज महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं, अगर वो कहीं उनके पोषण की उनके शरीर में कमी पाई जाती है तो वे वे अपने अपने सुचारू रूप से काम नहीं कर पाती हैं। तो इस पोषण अभियान में बूढ़े, बच्चे और महिलाएं विशेष रूप से शामिल की गई हैं। इसको जन जन तक पहुंचाना, इसके लिए महिला मोर्चा जो है एक अभियान की शुरुआत करेगा और इसको प्रदेश स्तर से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक इस अभियान को हम ग्रास रूट तक लेके जाएंगे। इसमें हम आंगनबाड़ी वर्कर्स, आशा वर्कर्स, पंचायत प्रतिनिधियों के साथ वहाँ के लोकल जो प्रशासनिक अधिकारी हैं, बीडीओज वगैरह, महिला मंडल, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, इन सब को साथ लेकर हम इस कार्यक्रम को चलाएंगे, जो कि प्रधानमंत्री का सपना है कि 2022 तक कुपोषण मुक्त भारत हो, उसको साकार करने के लिए Bharatiya Janata Party महिला मोर्चा बहुत बड़ी भूमिका निभाने वाली है। और हमें पूरी आशा है कि महिला मोर्चा इसको जन जन तक लेके जाएगा और इस कार्यक्रम को हम लोग इसको 2022 तक हम भारत को पोषण मुक्त करेंगे, कुपोषण मुक्त करेंगे। और तीसरा कार्यक्रम जो महिला मोर्चा ने लिया है वो आपको पता है कि हम पचहत्तरवीं वर्षगांठ, सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी हम इंडिपेंडेंस की मनाने जा रहे हैं। उसके लिए हम एक कार्यक्रम जो है, जो ऑलरेडी प्रधानमंत्री जी ने 15 अगस्त को लाल किले से जिसकी लॉन्च कर दिया था इस कार्यक्रम को, और इस कार्यक्रम को हम लोगों को 15 अगस्त 2022 से लेकर 15 अगस्त 2023 तक चलाना है। लेकिन हमने ऑलरेडी 15 अगस्त 2022 से पहले ही 75 सप्ताह, 75 वीक्स अर्लियर हम लोगों ने इस कार्यक्रम को चला दिया है। इस कार्यक्रम को 12 मार्च को लॉन्च किया गया था, सॉरी गुजरात में लॉन्च किया गया था। और गुजरात में लॉन्च करने के पीछे इसका जो, सॉरी गुजरात में लॉन्च किया था, लाल किले से नहीं, गुजरात में लॉन्च किया गया था। और इसके पीछे एक विशेष कारण था, विशेष कारण था, आपको पता है कि 12 मार्च उन्नीस सौ तीस को राष्ट्रपति महात्मा गांधी जी ने सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत की थी, की थी। और 2020 में इक्यानवे, इक्यानवे, नाइन्टी वन ईयर्स पूरा होने पर प्रधानमंत्री जी ने साबरमती आश्रम से अमृत महोत्सव की शुरुआत की। और अहमदाबाद से लेकर आपका साबरमती आश्रम तक आपको पता है पदयात्रा का संचालन संचालन किया गया। बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे बुद्धिजीवियों ने, समाज के में अग्रणी भूमिका निभाने वाले लोगों ने इसमें भाग लिया था। इसके पीछे एक सोच है प्रधानमंत्री जी की, उसके बारे में भी हम लोगों को जानना चाहिए। इसका कारण जो प्रधानमंत्री ने बताया था उसी को मैं रिपीट कर रही हूँ कि नमक भारत की आत्मनिर्भरता का प्रतीक था। अंग्रेजों ने भारत के मूल्यों के साथ मूल्यों के साथ साथ इस आत्मनिर्भरता को भी कहीं ठेस पहुंचाई थी। तो ये जो अमृत महोत्सव हम 12 मार्च से शुरू किया गया, इस पे, इसके पीछे एक सोच है कि आ, हमारा भारतवर्ष जो फिर आत्मनिर्भर बने, हम लोगों में नेशनल अपने राष्ट्र के प्रति जो है वो प्यार की भावना जाके हम पैट्रियोटिक हों और साथ ही साथ आत्मनिर्भर भारत का जो हमारा सपना है उसको साकार करने की दिशा में हम लोग बढ़ें। इसलिए ये महोत्सव जो है 15 अगस्त 2020 से लेकर 15 अगस्त 2023 तक चलेगा। इस महोत्सव को महिला मोर्चा भी इसमें बढ़ चढ़कर भाग लेने वाला है। प्रधानमंत्री जी का जो आत्मनिर्भर भारत का सपना है उसको साकार करने में महिला मोर्चा भी अपनी बहुत सारी महत्वपूर्ण भूमिका इसमें निभाएगा। इसमें हम लोगों ने तय किया है कि वृत्त चित्र वृत्त चित्रों द्वारा और अपने देशभक्ति के गीत, डिबेट, डेक्लामेशन, इस तरीके के कार्यक्रम महिला मोर्चा करे और फ्रीडम फाइटर्स जहाँ कहीं हैं या उनसे संबंधित जो परिवार हैं उनको हम लोग सम्मानित करें इस कार्यक्रम में। और साथ ही साथ स्कूलों में भी हम लोग आने वाले समय में इन कार्यक्रमों को लेके जाएंगे, डिबेट, डेक्लामेशन और स्कूल में बच्चों को हमारे जिन फ्रीडम फाइटर्स ने हमारे देश के लिए कुर्बानियाँ दी या देश के लिए जो अपना संघर्ष किया आज़ादी दिलाने में, ताकि बच्चे भी उनके बारे में जाने, समाज उनके बारे में जाने, तो इस तरीके का कार्यक्रम महिला मोर्चा लेने वाला है और उसको हर प्रदेश में, देश में तो करेंगे, हर प्रदेश में भी हम कोई ना कोई कार्यक्रम ले जाके, स्कूलों में थोड़ी प्रॉब्लम है लेकिन जैसे ही जहाँ जहाँ कोरोना काल में थोड़ा माहौल ठीक होता जाएगा उस उसको हम लोग करेंगे। एक कार्यक्रम हो और हमने लिया है जो देश के विकास के साथ जुड़ा हुआ है और देश की घरेलू इंडस्ट्री और जो हैंडलूम इंडस्ट्री है तो उसके साथ जुड़ा हुआ है। उस, उसमें हमने एक संकल्प महिला मोर्चा ने लिया है कि हम लोग हैंडलूम की साड़ी, क्योंकि हमने, मैं तो डालती हूँ तो हैंडलूम, मैं कॉटन के सिवाय दूसरे कपड़े नहीं डालती हूँ, तो हैंडलूम को हम प्रोत्साहित करेंगे और उसकी शुरुआत हम लोग महिला बहनें पहले स्वयं से करेंगी और उसके बाद जितने भी हैंडलूम फैक्ट्रीज में काम करने वाली महिलाएं हैं, बहुत सारी महिलाएं, उसमें आपको पता है फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा महिलाएं काम करती हैं, तो उनको उनका उत्थान हो, उनका विकास हो, क्योंकि हम लोग हैंडलूम से बना कपड़ा खरीदेंगे तभी इस इंडस्ट्री को जो है इसकी ग्रोथ में हम लोग अपनी जो है भूमिका निभा पाएंगे। तो इस कार्यक्रम को भी हम लोग बहुत बड़े स्तर में लेके जाने लेके जाने वाले हैं। इसमें हमने तय किया है कि समाज में जो महिला चाहे किसी चाहे वो एनजीओ चलाती है, चाहे डॉक्टर्स हैं, चाहे फ्रीडम फाइटर्स हैं, जो भी समाज में अग्रणी भूमिका निभाती हैं, जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया है समाज में, चाहे कोरोना काल है या इससे पहले है, उन महिलाओं को हम लोग हैंडलूम से बनी हुई चीज़ें देंगे, चाहे वो साड़ी है, चाहे सूट है, इस तरीके का, और साथ में प्रोत्साहित भी करेंगे। इसको करने के लिए महिला मोर्चा जो है बहुत बड़ा एक अभियान चलाएगा। बाकी और कार्यक्रम भी आने वाले समय में आप लोगों के समक्ष महिला मोर्चा की तरफ से आएंगे। तो मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूँ कि महिला मोर्चा ने ये चार पांच कार्यक्रम लिए हैं और आप सब छोटी सी उसमें, क्योंकि हम लोग तो फर्स्ट टाइम मिल रहे हैं, तो आप सब लोग आए और आपने हम लोगों को सुना, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आप सभी प्रश्न इस विषय से संबंधित अगर कोई भी प्रश्न है तो आप पूछ सकते हैं।
आप अच्छा हाँ
जी।
मैं शैलेंद्र हूँ। मैम, जब भी इस तरह की बैठक होती है अलग अलग मोर्चों की, तो ऐसे समय होती है जब चुनाव कई राज्यों में हो, तो महिला पदाधिकारियों की भूमिका क्या हो, इस तरह से पार्टी की महिला कार्यकर्ताओं को एक एक्टिव रोल निभाना, इस पर भी क्या चर्चा हुई है? क्योंकि मोर्चा की बैठक है और चुनाव पांच राज्यों में अब होने
जी आ, आपका प्रश्न ले लिया मैंने शैलेंद्र जी, thank you. इसमें आ, बहुत विस्तृत चर्चा हुई। आ, मैंने पहले ही बताया कि आ, आपको पता होगा कि वैसे तो इस विषय में चर्चा, क्योंकि महिला मोर्चा भारत, खास करके Bharatiya Janata Party महिला मोर्चा सिर्फ चुनावों के दौरान अपनी भूमिका नहीं निभाता है। आपने कोरोना काल में देखा होगा, अगर किसी भी पार्टी के संगठन में अगर सबसे अहम भूमिका कोरोना काल में घर घर मास्क पहुंचाना हो, अनाज पहुंचाना हो, इवन तक हमारी महिला मोर्चा की महिलाओं ने कुछ प्रदेशों में तो खाना भी खुद बना के कोरोना पीड़ित परिवारों को बांटा है। मैं जहां प्रदेश में रहती हूँ, जहां जिस क्षेत्र से मैंने चुनाव लड़ा विधानसभा का, हम लोगों ने तो कोरोना वॉरियर्स के घरों में जाके भी खाना पहुंचाया, कोरोना पीड़ित घरों, सॉरी वॉरियर्स नहीं, कोरोना पीड़ितों के घर में भी जाके खाना पहुंचाया। और साथ ही साथ अगर किसी की कोरोना काल में डेथ हुई तो इवन तक महिला आ, होने के नाते भी हम लोग वहाँ भी आ, उसकी आ, जब दाह संस्कार हुआ हम लोग वहाँ गए हैं। तो सिर्फ ये Bharatiya Janata Party के कार्यकर्ताओं ने, नेताओं ने किया है और इसमें महिला मोर्चा ने बहुत अग्रणी भूमिका निभाई है। जब देश में मास्क की बहुत ज़्यादा कमी थी, जब एकदम भयावह स्थिति त्रासदी ये आ गई थी, तो मुझे लगता है एक महिला मोर्चा Bharatiya Janata Party का था जिसने आगे बढ़कर प्रदेश और देश में मास्क बांटे। सबसे पहले घरों में कपड़े कपड़े से मास्क बनाए, क्योंकि तब आपके पास सर्जिकल मास्क या मेडिकेटेड मास्क नहीं थे। तो मुझे लगता है कि समाज को बचाने में महिला मोर्चा ने बहुत महत्वपूर्ण, महिला मोर्चा सिर्फ हमारा Bharatiya Janata Party का महिला मोर्चा सिर्फ चुनावों में अपनी भूमिका नहीं निभाता है। हम लोग जो हैं हमेशा अपनी भूमिका निभाने में तत्पर रहते हैं। जब भी परिवार समाज को हमारी ज़रूरत पड़ी है, Bharatiya Janata Party महिला मोर्चा ने बहुत अग्रणी भूमिका निभाई है। और शैलेंद्र जी, आने वाले टाइम में भी महिला मोर्चा बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। मुझे खुशी है कि इस बार जो हमारी नेशनल स्तर पर टीम बनी है, बहुत एक्टिव और इफेक्टिव टीम बनी है। हमारी राष्ट्रीय अध्यक्षा बहुत सक्षम है, उनके साथ पूरी टीम जो है उसका अपनी फील्ड में एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान रहा है। और मुझे लगता है महिला मोर्चा की ये टीम जो है वो जो पिछली अध्यक्षाओं ने काम किया है उसको भी आगे ले जाते हुए बहुत अच्छे से महिला मोर्चा जो है अपने प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी के नेतृत्व में जो देश के विकास में काम हो रहे हैं उनको आगे ले जाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे।
मैडम, एक सवाल है, पॉलिटिकल सवाल कि बंगाल में इलेक्शन से पहले और इलेक्शन के रिजल्ट के बाद भी जो वहाँ डेथ्स हो रही हैं उसमें महिलाओं का नंबर बहुत ज़्यादा है, जो उत्पीड़न हो रहा है उन पे, उसके बारे में कोई चर्चा हुई या क्या?
जी, चर्चा हुई, रेजोल्यूशन आपके पास आ जाएगा। और समस्त महिला मोर्चा की पूरी टीम ने इसकी भर्त्सना की है और समय आने पर हम लोगों ने इससे संबंधित जो है महिला मोर्चा कुछ आंदोलन करने के हम लोग मूड में हैं, उसके लिए हम रूपरेखा भी बैठ के बनाने वाले हैं। और जिस तरीके से देखिए ये ममता बनर्जी भी एक महिला है, उनका सौभाग्य है, खुद तो वो जीती नहीं है, लेकिन उनका सौभाग्य है कि उनकी सरकार वहाँ सत्ता में आ गई। लेकिन चाहे वो किसी भी पार्टी का कार्यकर्ता हो, आप यहाँ बैठे हैं किसी भी पार्टी के हो सकते हैं, आपका मौलिक अधिकार है किसी को भी मत देना। लेकिन ये मौलिक अधिकारों का अगर किसी ने Bharatiya Janata Party को वोट दिया, किसी ने कांग्रेस को दिया, किसी ने ममता बनर्जी की सरकार को दिया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि जिसने दूसरी पार्टी को चुना, क्योंकि ये मौलिक अधिकार है हर व्यक्ति का। वहाँ ममता बनर्जी और उनकी सरकार जो है मौलिक अधिकारों का हनन कर रही है, इसलिए महिला मोर्चा इसकी भर्त्सना करता है। और अगर ऐसा ही चलता रहा तो महिला मोर्चा आंदोलन करने पर बाध्य होगा, ये हमारा कहना है।
आपने कोई तारीख निश्चित किया? क्योंकि
नहीं, अभी नहीं किया हम लोग जो, क्योंकि जनरल हमारी मीटिंग थी, उसके बाद जब हम लोग बैठेंगे पदाधिकारी अलग से, तब हम तय करेंगे इस विषय में आगे क्या करना है।
मैम एक सवाल मेरा ये है कि जिस तरह से अभी देश में धर्मांतरण का मसला चल रहा है और महिलाएं
को सबसे ज़्यादा जो वल्नरेबल है वो महिलाएँ हैं। इसको लेकर के क्या कुछ बात हुई, क्या कहें?
नहीं, आपको पता होगा कि हमारे गृह मंत्री जी ने, हमारे प्रधानमंत्री जी ने इस पे बहुत बड़ा संज्ञान लिया है और काफ़ी कार्यवाही इस पर रिपोर्ट्स में मांगी है, कार्यवाही भी की जा रही है। तो मुझे लगता है इस पे बहुत बड़ा एक्शन होने वाला है। आपको पता है बहुत सारे लोग इससे संबंधित अरेस्ट भी किए गए हैं। बहुत बड़ा एक तंत्र है जिसके बारे में जानकारी इकट्ठी की जा रही है और जब जानकारी इकट्ठी होगी तो मुझे लगता है इस पर एक्शन भी लिया जाएगा समय आने पर।
आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार सबको।
धन्यवाद।